अभी हम हैं सरैया गांव में, जो कि दरियापुर थाना क्षेत्र में पड़ता है। और ये तमाम लोग जो आप देख रहे हैं, यहाँ एक ऐसा घटना हुआ है जो कि आप भी सुनेंगे तो आपका भी दिल दहल जाएगा। तो पूरी बात को आपको बताते हैं और इन्हीं के जुबानी सुनाते हैं। क्या हुआ है सर?
सर वही कि मेरा जैसे भाई यहाँ से गए थे, ठीक है, नौ तारीख को सिवान के साइड में, तो वहाँ पे जाने के क्रम में मतलब सब चीज़ तो नॉर्मल ही था। एक बजे करीब में जब बात उनसे हुई, एक बजे के बाद उनका फ़ोन स्विच ऑफ बताने लगा। तो स्विच ऑफ बताने के बाद हम लोग ट्राई किए, बहुत बार ट्राई किए, नहीं लगा।
कितने आदमी गए थे यहाँ से?
तीन आदमी गए थे।
यहाँ से तीन आदमी साथ में गए थे। आ, किस कारण से गए थे?
मतलब सामान किनने के पर्पज़ से, टेंट का जो सामान होता है ना, वही किनने के पर्पज़ से गए थे।
टेंट के। अच्छा, टेंट का कारोबार करते थे यहाँ पे। आ, कौन कौन यहाँ पे, मतलब आपके परिवार में ये टेंट का कारोबार कब से चल रहा है?
ये तो मतलब मोटा मोटी चालीस पचास चालीस साल के करीब में, मतलब तीस चालीस साल के करीब में से चल रहा है। बहुत पुराना टेंट हम लोग मतलब चल रहा है काम। तो उसी पर्पज़ से वो सामान किनने गए थे यहाँ से। तो हम लोग भी नहीं फिक्र थे, चलो भाई सामान तो आता आता जाता तो है ही। तो एक बजे के बाद तक बात हुई उनसे। एक बजे के बाद दो बजे से मतलब कॉल उनका लगना बंद हो गया। हम लोग ट्राई किए, कॉल नहीं लगा। इसके बाद बहुत बार ट्राई किए, नहीं लगा। फिर पाँच बजे करीब में उन्हीं के फ़ोन से एक कॉल आता है। कॉल आता है ये कि उनका एक्सीडेंट हो गया है, सिर फट गया है, कि आप फ़ोनपे पे पैसा भेजिए। हम लोग रिपीट भी किए कि क्या है नहीं है, तो बोला कि आप जल्दी से पैसा भेजो। हम बोले कहाँ भेजे नहीं भेजे, तो कोई एड्रेस नहीं बताया। उसके बाद फ़ोन कट कर दिया वो, फिर स्विच ऑफ कर दिया मोबाइल। हम लोगों को परेशानी हो गई भाई कि क्या हुआ नहीं हुआ। तो कुछ हद तक हमको लगा कि ये मतलब किडनैपिंग का केस है। हम लोग उसी समय थाना चले गए। थाना जाने के बाद वहाँ रिपोर्टिंग किए, कुछ टाइम लगा वहाँ पे। वहीं पे थाना पे जब ही थे तो नौ बजे करीब में फिर से कॉल आया। बोला क्या हुआ, अभी तक पैसा नहीं भेजे, आए कि नहीं आए, हम छोड़ देंगे, मर जाएगा तो इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे ऊपर नहीं है।
मतलब जो उनका मोबाइल, उन्हीं के मोबाइल से फ़ोन आ रहा था और जो अपराधी था वो उसको अपराधी हम लोग बोलेंगे, इसलिए कि वो बार बार आपके मोबाइल पे कॉल कर रहा था।
हाँ, उन्हीं के मोबाइल से। हाँ, और किसी के मोबाइल पे कॉल नहीं कर रहा था, बस मेरे भाभी के मोबाइल पे ही कॉल कर रहा था, जबकि नंबर मेरा भी था उनके मोबाइल में, सब कुछ था, मेरे पे भी कॉल कर सकता था।
और किसी के मोबाइल पर फ़ोन नहीं किए।
वही उन्हीं के लेडी लेडी समझ रहा था कि लेडी।
तो थाना पे गए तो थाना जो है प्रभारी वो क्या बोले आपको?
प्रभारी यही बोला कि ठीक है आप रिपोर्ट लिखिए, तब तक मतलब देखते हैं आगे कार्रवाई। रिपोर्ट लिखने के क्रम में मोटा मोटी हमको लगता है कि वहाँ आठ नौ बज गया, ये सब प्रोसेस कर रहे में कुछ आगे काम बढ़ नहीं रहा था। फिर उसके बाद नौ बजे करीब में कॉल आया, तो फिर घर से कॉल गया कि ऐसा मैटर है। उस कॉल को मैंने रिकॉर्डिंग कर लिया और थाना प्रभारी को भी सुनाया। तो बोले ठीक है चलते हैं। फिर यहाँ पे आए, यहाँ आने के बाद हम लोग बारह बजे करीब में फिर निकले सिवान थावे के साइड में।
जो जैसे लोकेशन जिस हिसाब से मिला उस हिसाब से गया। वहाँ जाने के क्रम में भी वहाँ कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिला। इसके बाद कुशीनगर मतलब वहाँ वहाँ मतलब जो लास्ट बताया था लोकेशन कि वहाँ पे एडमिट है, वहाँ गए तो हाँ यूपी में।
खुशीनगर यूपी में।
वहाँ गए तो वहाँ भी कोई क्लू नहीं मिला। हम निराश थे कि अब क्या होगा भाई, कोई क्लू ही नहीं मिल रहा है। फिर भी हम लोग आस नहीं छोड़े थे, घूम रहे थे। घूमते घूमते क्रम में यूपी में एक जगह स्टे किए, मतलब रुकने थोड़ा सोचे कि थोड़ा फ्रेश हो लेते हैं। उसी क्रम में एक कॉल आया कि एक आदमी मतलब मिल चुका है, वो भी नशे के हालत में है। हम लोग झट वहाँ से गए, वहाँ गए तो देखे कि आदमी तो था वही, पर पूरे नशे में था। हम लोग थोड़ा खुशी था कि चलो भाई आसपास में ही कोई होगा। फिर वहीं ग्रामीण बोले कि नहीं, एक डेड बॉडी भी मिला है रात को, कि हो सकता है कि उसी में से तीनों में से कोई एक होगा। हम लोग जस्ट बगल में थाना था, चौकी था, वहाँ गए। तो वहाँ गए तो वहाँ का जो हॉस्पिटल मतलब पेट्रोलिंग में जो गया था तो बोला कि एक बॉडी मिली है, आप लोग शिनाख्त कर लीजिए, हो सकता है कि उसी में से कोई एक हो। वहाँ गए, जब बॉडी का पिक्चर देखे तो शिनाख्त तो हो ही गया कि वो तो मेरे भाई ही थे। उसके बाद काम जो था आगे बढ़ते चला गया, मतलब अब कोई बॉडी ही लेके आएगा ना आदमी तो क्या कर सकता है। फिर पैंतालीस छियालीस मिनट के करीब के बाद जो लड़का एक और था वो भी मिल गया, वो भी सही सलामत मिला, पर हल्का फुल्का नशे में था।
मतलब तीनों आदमी वहाँ बरामद हो गए खुशीनगर में। और वहाँ पे आप गए तो मतलब देखे अपने भाई भाई जी।
नहीं, कुशीनगर में तीन फेरिया हॉल्ट है।
जी।
तीन फेरिया हॉल्ट के पास पुलिस चौकी पा के पास गए तो पुलिस चौकी वाले के पास ही ये सब मामला हम लोग को मालूम हुआ।
तो वहाँ आप जो है यहाँ पे जो जितने भी मतलब आप यहाँ से गए, थाना जो है आपको रिस्पांस नहीं दिया। अगर थाना उस समय अगर रिस्पांस ले लेता, थाना पे जब आप गए थे तो कहीं ना कहीं उनका जान बचाया जा सकता था।
हाँ, इसमें बहुत ज़्यादा विलम्ब हुआ है। हम लोग बहुत यहाँ बारह बजे करीब रात में निकले, साढ़े तीन में हम लोग थाने पहुँचे थे।
लापरवाही तो की है बहुत लोग।
थाने थाना गए, थाने सदर हॉस्पिटल गए, बहुत जगह छानबीन किए लेकिन कहीं कुछ पता नहीं चला। रिकॉर्डिंग जो था उस अनुसार उस पर बताया गया था कि कुशीनगर जीवन हॉस्पिटल में आइए। कुशीनगर गए, जीवन हॉस्पिटल कहीं नहीं मिला। जीवन ज्योति मिला हॉस्पिटल, उसमें कहीं कुछ वैसा नहीं दिखाई दिया। फिर हम लोग वापस आ रहे थे तो रास्ते में ही जो मुकेश नाम का लड़का था वो नंबर बताया किसी तरह, तो उसके घर पर फ़ोन आया। तो घर वाले हमारे मोबाइल पर फ़ोन किए कि ऐसे ऐसे बात है कि भैया का कुछ ट्रेस मिला है, हम ये नंबर दो जो आदमी बात किया है। तो नंबर पे बात किए, वो ना आदमी बताया कि तीन फेरिया जगह है कि यहाँ आइए। तो वहाँ हम लोग पहुँचे तब मुकेश को देखे जिंदा, तब कहे कि भाई ये लोग तीन आदमी से आया हुआ था, दो आदमी और चाहिए।
तो गांव वाला बताया कि बगल में पुलिस चौकी है तीन फेरिया, कि तीन फेरिया पर एक डेड बॉडी आते आया था कि जाके वहाँ पता कीजिए। वहाँ गए पता किए तो वो बताए कि हाँ बॉडी तो आया था। हम कहें कि बॉडी दिखलाइए, तो बोले कि बॉडी तो हम लोग मुख्यालय पर रवाना भेज दिए जिला हॉस्पिटल। कि जिला हॉस्पिटल तो हम कहें कि कितना
वहाँ आपको बॉडी पहचान हो गया?
नहीं, वहाँ पे बॉडी नहीं था। तो हम कहें कि कुछ पहचान तो बताइए कि जो कि हम वहाँ जाएं जिला हॉस्पिटल। तो फोटो देखा तो फोटो जब देखे तब हम लोग कंफर्म हो गए।
मतलब ये ये क्लियर हो गया कि देखिए यहाँ बात को पूरी तरह से समझ लीजिए। यहाँ से तीन व्यक्ति जो है, तीन आदमी यहाँ से चले, वो भी टेंट के सामान, मतलब टेंट का सामान खरीदने, और जाते हैं वो लोग गोपालगंज, गोपालगंज से खुशीनगर। लेकिन वहाँ ये जब ये सब कांड हो गया, इनके मोबाइल पर फ़ोन आया, ये लोग थाने में गए। थाने जाने के बाद वहाँ से ये लोग को फ़ोन आया इनकी पत्नी के मोबाइल पर, जो यहाँ के क्या नाम था आपके भाई जी का,
कृष्ण कुमार गुप्ता।
कृष्ण कुमार गुप्ता।
कृष्ण कुमार गुप्ता जी का जब वहाँ मर्डर हो गया और लगातार अपराधी के द्वारा फ़ोन किया जा रहा था और फ़ोन कर कर के इनको पैसे के लिए और बहुत सारी ऐसी बात है जो उस वो, वो पकड़े जाने के बाद ही पता चलेगा। और यहाँ से टेंट के सामान के लिए तीन व्यक्ति गए, तीनों व्यक्ति में से एक आदमी का मौत हो जाता है। वो भी ऐसा मौत होता है कि आप भी देखेंगे आपके स्क्रीन पर जो फोटो चल रहा होगा, आप समझ सकते हैं कि एक व्यक्ति को जो है तीन जगह से तोड़ तोड़ कर मारा जाता है। और पुलिस प्रशासन जो यहाँ दरियापुर की है और यूपी की पुलिस भी जो है इसमें कहीं ना कहीं चुप्पी साधी हुई है और इस केस को एक्सीडेंटल बनाना चाहती है, जबकि यहाँ परिजनों का कहना है कि ये मर्डर किया हुआ है, कहीं ना कहीं ये मर्डर केस है और इस पे छानबीन होना चाहिए। होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
होना चाहिए।
छानबीन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
एकदम होना चाहिए।
दरियापुर थाना जो है यहाँ लापरवाही की है कि नहीं की है?
माने की है, कहने लायक नहीं है, समझे। इस पर तो उन लोग को एक्शन लेना चाहिए, एक्शन लेना चाहिए। जैसे पता चला दरियापुर थाना को तो उसको तो एक्शन लेना चाहिए, लेकिन चुप्पी साधी हुई है।
अच्छा, ये जो मर्डर किया गया है, जो अपराधी है, कहीं ना कहीं इतना बड़ा जो षड्यंत्र है ये रच कर इनको बुलाया गया। और देखिए यहाँ छोटे-छोटे बच्चे हैं उनके, जो ये अपराधी था, देखिए उसको थोड़ा सा भी अगर दया होता, अगर उसके अंदर ये चीज़ नहीं होता कि हाँ हम पैसे के लिए मार रहे हैं, तो पैसा उनका लेकर उनका जान बच छोड़ दिया जा सकता था, लेकिन वो पैसा के कारण नहीं मारा। ये कहीं ना कहीं इनके 40 साल का जो बिजनेस है और ये, ये टेंट हाउस का जो बिजनेस है, इसी के कारण। ये देखिए उनका दो, एक लड़का है और एक लड़की है। अब बताइए इसके भविष्य जो है, इसका भविष्य कितना, मतलब इनका भविष्य खराब कर दिया गया। ये अपराधी कहीं नहीं समझा कि अगर दो, उनके जो परिवार हैं उनके साथ क्या बीतेगा जब ऐसे ऐसे लोग जो हैं, बताइए समाज को कहीं ना कहीं ये एक गलत संदेश जा रहा है। और दोस्तों और महिमों से कहीं ना कहीं सावधान रहे और कहीं भी जाएं तो ये सोच समझ कर जाएं। ये दोस्त के कारण ही ये सब हुआ।
हाँ जी,
अगर ये सामान खरीदने नहीं जाते दोस्ती के कारण, अगर ये तो ये सब चीज़ नहीं होता।
नहीं हो नहीं होता।
क्या कहना चाहेंगे छपरा जिला के जो एसपी डीएम साहब हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं तो क्या कहना चाहेंगे?
यही चाहेंगे इंसाफ करें हम लोग के साथ, जो भी है कार्रवाई आगे बढ़ाए।
देखिए उनके पिताजी हैं और क्या बीत रहा होगा इस परिवार पर आप लोग समझ सकते हैं कि दो व्यक्ति घर आ जाता है और एक व्यक्ति वहाँ जो है उनका शव बरामद होता है। तो और लोग हैं, इनसे बात कहेंगे, क्या कहेंगे काका, जो ऐसे ऐसे घटना अपराधी जो है कहीं ना कहीं अभी भी खुलेआम घूम रहे होंगे और प्रशासन मौन है इस पे, दरियापुर प्रशासन हो, यूपी की प्रशासन हो, न्याय होना चाहिए, कहीं ना कहीं न्याय होना चाहिए।
इस इसका न्याय होना चाहिए।
इस बच्चे का मुंह देखिए जरा, ये दो दो बच्चे हैं उनके, और कहीं ना कहीं न्याय होना चाहिए।
बिल्कुल न्याय होना चाहिए।
तो आपको कैसा लगा प्रयास और इस परिवार को कहीं ना कहीं न्याय मिलना चाहिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमारे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, Tejashwi Yadav जो सरकार में अभी बैठे हुए हैं और ऐसे ऐसे अपराधी जो घर से ले जाकर और वहां मर्डर करवा देते हैं, इन सभी पे कार्रवाई होना चाहिए और इस एफआईआर को स्पीड ट्रायल में डालकर कहीं ना कहीं मुजरिम को जल्द से जल्द सज़ा होना चाहिए। धन्यवाद, जय हिंद।